मित्रों नमः संस्कृताय। मैं Sanskritganga दारागंज प्रयाग से सर्वज्ञ भूषण। आज हम आपसे बातचीत करेंगे UP-TET प्राथमिक स्तर का जो परीक्षा होने वाली है उसमें 30 प्रश्न संस्कृत के भी आते हैं। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं कि इनमें 5 सेक्शन होते हैं, 5 भागों में यह परीक्षा बंटी है। पहले भाग में आप बाल मनोविज्ञान पढ़ते हैं जिसमें 30 प्रश्न होते हैं। दूसरे भाग में आप हिंदी भाषा को पढ़ते हैं जिसमें से 30 प्रश्न आपके लिए होते हैं। और भाग 3 में 3 भाषाएं हैं, संस्कृत भी है, उर्दू भी है और अंग्रेजी भी है। चूँकि मैं संस्कृत का अध्यापक हूँ इसलिए इसमें इस सेक्शन में हम आपसे संस्कृत के उन 30 प्रश्नों की चर्चा करने जा रहे हैं। और चौथा प्रश्न, चौथा भाग गणित का है जिसमें से 30 प्रश्न होते हैं। और पांचवा भाग पर्यावरणीय शिक्षा का है जिसमें से 30 प्रश्न होते हैं। इस प्रकार से 5 भाग हैं और पांचों से 30-30 प्रश्न होते हैं, कुल मिलाकर के 150 प्रश्न होते हैं। 150 प्रश्नों को आपको हल करना है। तो मित्रों, जैसा कि आप 2018 में जो आप परीक्षा देने जा रहे हैं उसमें जो भाग 3 में 3 भाषाएं हैं ना, संस्कृत, उर्दू और अंग्रेजी, तो मैं उन 30 प्रश्नों की 2016 फरवरी का ये पेपर है प्राथमिक स्तर का, जो आप इसको देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, उन 30 प्रश्नों की चर्चा मैं आपसे कर रहा हूँ। मित्रों, पहला प्रश्न है कि आकर्णयन शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त है। तो मित्रों, चार विकल्प हैं, क्ता, क्तवतु, क्षत्रिय और इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि आकर्णयन में क्षत्रिय प्रत्यय है। अब शत्रु प्रत्यय के कुछ उदाहरण मैं आपको बोल दूं, अटन, इच्छन, कुर्वन, क्रीडन, खादन, गच्छन, चलन, पश्यन, पठन, लिखन, पिबन, पृच्छन, रुदन, हसन, ये सब शत्रु के उदाहरण हैं। जब भी इस तरह का कोई आए ना, अगली बार भी परीक्षा में आए कि शत्रु प्रत्यय के आकर्णयन में जैसे यहाँ पूछा ना कौन सा प्रत्यय, तो पठन में पूछ ले, लिखन में, चलन में, सब में शत्रु प्रत्यय है। अच्छा, एक विकल्प उसमें क्ता दिख रहा है आपको, क्ता, क्ता प्रत्यय के मैं कुछ उदाहरण बोल दूं, पठितः, लिखितः, गतः, चलितः, कृतः, क्रीतः, ज्ञातः, दत्तः, हसितः, इन सब उदाहरणों में क्ता प्रत्यय है। अच्छा, एक विकल्प आपको बी में क्तवतु दिख रहा है, पठितवान, लिखितवान, गतवान, चलितवान, कृतवान, क्रीतवान, ज्ञातवान, दत्तवान, हसितवान, ये सब क्तवतु क्तवतु प्रत्यय के उदाहरण हैं। तो मित्रों, जैसा पहला सवाल आपका हल हो गया ना, आकर्णयन शब्द में कौन सा प्रत्यय है, उत्तर आ गया क्षत्रिय। मैं आपकी व्याख्या इसलिए कर रहा हूं कि इसी तरह के यदि और भी सवाल आपसे परीक्षाओं में इसी से मिलता जुलता आए तो यह प्रश्न तो हल हो ही जाए। और मेरी व्याख्या चारों विकल्पों पर इसलिए मैं आपसे बात कर रहा हूं ताकि इनसे जुड़ा हुआ या इसी प्रकार का कोई और सवाल जब आपकी परीक्षाओं में आए तो उसको भी आप हल कर लें। दूसरे सवाल की ओर चलते हैं। लिखा है किरातार्जुनीयम के प्रथम सर्ग में प्रयुक्त प्रमुख छंद है। मित्रों, किरातार्जुनीयम 18 सर्गों का एक महाकाव्य है। यह महाकवि भारव की रचना है।
इसका जो मंगलाचरण है ना, श्रेयः कुरूणामधिपस्य पालनीं प्रजासुवृत्तिं यमयुङ्क्ते वेदितुं सवर्णलिंगी विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैत वने वने चरः। इसमें वंशस्थ छंद है, इसलिए किरातार्जुनीयम के प्रथम सर्ग में पूछ रहा है, इसलिए आपका उत्तर होना चाहिए वंशस्थ। मित्रों मैं आपको बता दूं, किरातार्जुनीयम के प्रथम सर्ग में कुल छियालीस श्लोक हैं। प्रथम श्लोक से लेकर चौवालीस श्लोक तक वंशस्थ छंद है, पैंतालीसवें में पुष्पिताग्रह है और किरातार्जुनीयम के प्रथम सर्ग के अंतिम श्लोक में मालिनी छंद है। अच्छा, एक विकल्प इसमें है अनुष्टुप। मित्रों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि वाल्मीकि रामायण में, महाभारत में, गीता में, इन सब में अनुष्टुप छंद है। और जो जगती आप देख पा रहे हैं ना, जगती एक वैदिक छंद है। आपने सुना होगा गायत्री है, त्रिष्टुप है, उष्णिक है, बृहति है, पंक्ति है, जगती है, ये सारे वैदिक छंद हैं। तो इस प्रकार से किरातार्जुन के प्रथम सर्ग में जो छंद पूछा इसका उत्तर लगाइए वंशस्थ। अब तीसरा है अक प्रत्याहार के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आते हैं? तो अक प्रत्याहार में आता है आ, ई, उ, रि और ली, इसलिए इसका विकल्प होगा ए। आ, ई, उ, रि, ली ये अक प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण हैं। मित्रों आगे जो बी में आ, ई, उ आप देख रहे हैं ये अण प्रत्याहार में आने वाले वर्ण हैं। एक सूत्र है रिलिक, रिलिक में री और री वर्णों की गिनती की गई है और सभी स्वर लिखा है ना, आपको जानकारी होगी कि अच एक ऐसा प्रत्याहार है जिसमें अ, ई, उ, ण, रि, ऋ, क, ए, ओंग, आई, औ, च, इन चार सूत्रों में जो अच प्रत्याहार बनेगा चार सूत्रों को लेकर के, और सभी स्वर आएंगे अच प्रत्याहार में। ठीक हो गया। कुछ और भी प्रत्याहार हैं, जैसे हल, हल प्रत्याहार आप देखेंगे सभी व्यंजन आते हैं हल प्रत्याहार में। अण एक प्रत्याहार है, अयुण से लेकर के लण तक भी एक अण है जो अणुदित सवर्ण से चा प्रत्याहार सूत्र में आया है। लेकिन मित्रों अण प्रत्याहार में जो आप आ यू है, अल प्रत्याहार भी एक हमारे यहाँ है जिसमें संपूर्ण वर्णमाला आती है, स्वर भी और व्यंजन भी, अल। और यण, यण प्रत्याहार है, यावर अला का बोध कराता है। खैर मैं आपकी जानकारी के लिए बता रहा था। आगे आइए चौथे प्रश्न पर, और चौथा प्रश्न है हितो, चौथा प्रश्न है आपके इसमें स्पर्श व्यंजनों के वर्ण हैं। चलिए देखिए, स्पर्श व्यंजनों के वर्ग हैं। स्पर्श व्यंजनों के पांच वर्ग हैं मित्रों, स्पर्श व्यंजन के पांच वर्ग हैं और पांचों वर्गों में पांच पांच वर्ण हैं। इस प्रकार से स्पर्श व्यंजन में यदि आपसे पूछे कि वर्ण कितने हैं तो पच्चीस वर्ण हैं। अब इसमें वर्ग पूछ रहा है इसलिए पांच वर्ग हैं। मैं बताऊं पांच वर्ग कौन कौन है? पहला वर्ग है क वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग। आप यदि लघु सिद्धांत कौमुदी पढ़े होंगे तो वहाँ लिखा है ना, कादयो मावसाना स्पर्शाः, का से लेकर के माँ तक के सभी वर्ण स्पर्श हैं। तो जब आप का, का से लेकर के माँ तक के वर्णों की गिनती करेंगे तो पच्चीस होंगे। लेकिन जब वर्ग विभाजन करेंगे तो मैं बता दूं क वर्ग में पांच वर्ण आते हैं, इसी तरह च वर्ग में, इसी तरह ट वर्ग में, त वर्ग में, प वर्ग में। तो यहाँ पूछा ना स्पर्श व्यंजनों के वर्ग हैं, तो उत्तर लगाइए पाँच। अच्छा आगे चलिए, हाँ मैं इस पर और भी आपसे चर्चा कर लूँ। स्पर्श व्यंजन 25 है और ऊष्म व्यंजन कभी आपसे अगली परीक्षा में पूछ लेना तो लिखिएगा चार ऊष्म व्यंजन ऊष्म व्यंजन है। कौन कौन? स, श, स और ह, शलो ऊष्माणः, शल प्रत्याहार के अंतर्गत गिने गए। इसी तरह अंतस्थ व्यंजन भी चार हैं, कौन कौन? या, व, र और ला, यणो अंतस्थाः। तो स्पर्श व्यंजन 25 हैं, ऊष्म व्यंजन चार हैं, अंतस्थ व्यंजन चार हैं और स्पर्श व्यंजनों का वर्ग कितना है? पाँच। आइए मैं अगली बार अगले श्लोक की चर्चा करूं। सर्वे भवन्तु सुखिनः। सर्वे भवन्तु सुखिनः मित्रों, इसका अर्थ सुन लीजिए, सभी लोग सुखी होवें। अब आप ही बताइए लेखक की क्या इच्छा है कि सभी लोग सुखी होवें, इसीलिए इच्छावाचक शब्द है, ना तो इसमें विस्मय है, ना ही इसमें संकेत है, ना ही इसमें प्रश्न है कोई, इसलिए इसका उत्तर लगाइए पांचवें का इच्छावाचक यानी डी विकल्प। आगे आइए अधिसिंहस्था साम कर्म। मित्रों अधिसिंहस्था साम कर्म से आधार की कर्म संज्ञा होती है। उपान वध्यांग वसह यह सूत्र है, आधार की कर्म संज्ञा होती है। अभिनिविशश्च ये सूत्र भी आपने पढ़ा होगा, आधार की कर्म संज्ञा होती है। और कर्म संज्ञा जिनकी हो गई उनमें द्वितीया विभक्ति होती है, इसलिए अधिसिंहस्था साम कर्म सूत्र संबंधित है तो आपका उत्तर हो जाएगा द्वितीया विभक्ति। क्या हो जाएगा? द्वितीया विभक्ति। अब देखिएगा मैं कुछ और बात आपसे कर लूँ। यहाँ प्रथमा विभक्ति जो विकल्प में है तो आप ये जाने रहिए, अगली परीक्षाओं में मान लो आपसे सवाल पूछ ले कि प्रथमा विभक्ति से संबंधित सूत्र कौन सा है, तो आप लिखिएगा प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा संबोधने च, ये दोनों सूत्र प्रथमा विभक्ति से जुड़े हैं। चलिए इसी बहाने लगे हाथ तृतीया विभक्ति को भी देख लीजिए। साधकतमं करणम कर्तृकरणयोस्तृतीया सहयुक्ते अप्रधाने ये नांग विकारः इत्थम भूत लक्षणे, ये जो मैं सूत्र बोल रहा था ये सब तृतीया विभक्ति से जुड़े हुए हैं। चलिए चतुर्थी विभक्ति का भी कुछ सुन लीजिए। चतुर्थी विभक्ति में है कर्मणायम अभिप्रैति ससंप्रदानम चतुर्थी संप्रदाने रुच्यर्थानां प्रियमाणः नमः स्वस्ति स्वाहा सुधा अलम वखट योगाच, ये सारे सूत्र जो मैं बोल रहा था ये सब चतुर्थी विभक्ति के हैं। खैर सातवें में आइए, निम्नलिखित वर्गों में से, निम्नलिखित वर्णों में से किस वर्ण का उच्चारण स्थान दंतोष्ठ है? मित्रों आपको याद होगा ना, वकार से दंतोष्ठम, यदि आ गया हो याद आपको तो वकार से दंतोष्ठम, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? वाह। वाह का उच्चारण स्थान दंत और ओष्ठ है। देखिए बी विकल्प में माँ है, माँ का उच्चारण स्थान भी देख लीजिए, ओष्ठ होगा और नासिका होगा, यमगणना नाम नासिका चा और उपुपद्मानिया नाम ओष्ठौ। जो पा विकल्प में है आपके, पा का भी उच्चारण स्थान सुन लीजिए, ओष्ठ होगा, उपुपद्मानिया नाम ओष्ठौ। और जो का लिखा है, का का उच्चारण स्थान होगा कंठ। हमारे यहाँ लघु सिद्धांत कौमुदी में लिखा है वरदराज ने, अकुह विसर्जनीया नाम कंठः, अर्थात का का उच्चारण स्थान होगा कंठ। मैं एक वीडियो फिर से आपको बनाऊंगा जिसमें उच्चारण स्थानों से आपसे चर्चा करूंगा, तो आप ध्यान रखिएगा। ये जितने भी सवाल आए हैं इनके लिए एक एक वीडियो मैं आपको अलग अलग से बनाऊंगा। अगले अगले क्वेश्चन में आइए, आठवां है, आठवां प्रश्न है, बहुज्ञ का विपरीतार्थक शब्द है।
बहुज्ञ मतलब होता है बहु माने बहुत, ज्ञा माने जानने वाला, तो बहुज्ञ का मतलब हुआ बहुत जानने वाला। तो इसका विपरीत क्या होगा, इसका विलोम क्या होगा? अब आप समझ गए होंगे क्या होगा। बहुज्ञ माने बहुत जानने वाला, तो अल्पज्ञ माने थोड़ा जानने वाला, इसलिए इसका उत्तर होगा अल्पज्ञ। अगला प्रश्न है, धीशा शब्द में संधि है। धीशा पद में कौन सी संधि है? धी धन ईशा धीशा बनेगा, श्री धन ईशा श्रीशाह बनेगा। तो इसमें अकः सवर्ण दीर्घ सूत्र से, अकः सवर्ण दीर्घ सूत्र से संधि होगी कौन सी? दीर्घ संधि। तो चलिए मित्रों, इसको भी आप जानते रहिए। दीर्घ संधि में धीशा हो गया, श्रीशाह, गिरीशाह, कपीशाह, गिरीन्द्र, नदीशाह, रविंद्र, इन सब में दीर्घ संधि है। और आ के बाद आ आए तब भी दीर्घ होता है, जैसे देवालय, कार्यालय, विद्यालय, विद्यार्थी, शिवालय, हिमालय। और यदि उ के बाद उ आए तो भी दीर्घ संधि होती है, जैसे गुरुधन उपदेशा, गुरुपदेशा, भानुधन उदय, भानुदय, लघुधन उर्मी, लघुर्मी, विष्णुधन उदय, विष्णुदय। और री के बाद री आए तो भी दीर्घ संधि होती है, जैसे पितृधन ऋणम पितृणम, होत्रधन ऋकार, होत्रिकार इत्यादि इत्यादि। मैं चर्चा करूंगा जब आपसे दीर्घ संधि या संधि पर चर्चा करूंगा तो और डिटेल पर मैं आपसे चर्चा करूंगा। चलिए आइए, अगला वाला क्वेश्चन है, रमायाह में विभक्ति और वचन है। तो मित्रों, रमा का रूप चलेगा बालिका की तरह, लता की तरह। यदि आपने बालिका का या लता इत्यादि का रूप जानते होंगे तो आप रमायाह में जान पाएंगे कि पंचमी और एक वचन में रमायाह भी बनेगा और षष्ठी के एक वचन में भी रमायाह बनेगा, इसलिए इसका उत्तर होगा डी, षष्ठी विभक्ति का एक वचन। चलो मैं रमा का एक वचनांत रूप आपको सुना देता हूँ। रमा का प्रथमा एक वचन में बनेगा रमा, द्वितीय में रमाम, तृतीया में रमया, चतुर्थी में रमायै, पंचमी में रमायाह, फिर षष्ठी में भी रमायाह, सप्तमी में रमायाम और संबोधन में हे रमे। तो यहाँ जो रमायाह में विभक्ति वचन पूछा है, इसका जवाब होगा षष्ठी विभक्ति का एक वचन बनेगा रमायाह। इसी तरह बनेगा लतायाह, रमायाह, बालिकायाह, गायिकायाह, नायिकायाह, सुधायाह इत्यादि इत्यादि। ठीक है, ग्यारहवें की ओर चलते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, संस्कृत व्याकरण में कति शब्द किस वचन में प्रयोग किया गया है? मित्रों, आप ये जाने रहिए, कति शब्दों नित्यम बहुवचनांतः, इसलिए इसका रूप चलेगा कति, कति, कतिभिः, कतिभ्यः, कतिभ्यः, कतीनाम, कतिषु, इसलिए इसका उत्तर होगा कति शब्द नित्य बहुवचनांत है, तो आप इसका विकल्प लगाइए सी। संस्कृत व्याकरण में कति शब्द, जैसे कति बालकाः, कति बालिकाः, कति फलानि, कति नायकाः, कति ताराः, ऐसा आप कति छात्राः, कति शिक्षकाः, ऐसे आप इसका वाक्य विन्यास कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, उपसर्गों की संख्या है। आप सब जानते हैं हमारे संस्कृत व्याकरण शास्त्र में उपसर्ग बाईस होते हैं। उपसर्गेण धात्वर्थो बलादन्यत्र नीयते प्रहाराहार संहार विहार परिहारवत, यानी प्र, परा, अप, सम, अनु, अव, निस, निर, दुष, दुर, वि, आंग, नी, अधि, अपि, अति, सु, उत, अभि, प्रति, परि, उप, ये बाईस उपसर्ग हैं। उपसर्गों की डिटेल में चर्चा हम फिर आपसे कभी करेंगे, इसलिए इसका उत्तर लगा लीजिए, उपसर्गों की संख्या है बाईस।
आ, मैंने आपको अगले अगले सवाल की ओर ले चलना चाहूँगा। यहाँ लिखा है संस्कृत के सुप्रसिद्ध नाटककार विशाख दत्त की प्रसिद्ध कृति का नाम है। विशाख दत्त की प्रसिद्ध कृति है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस विशाख दत्त की रचना है और नीति शतकम आप इसी बहाने सुनते चलिए। नीति शतकम रचना है भर्तृहरि की, हितोपदेश रचना है नारायण पंडित की और मृच्छकटिकम रचना है शूद्रक की। मैं रचना और रचनाकारों पर भी आपसे एक वीडियो शेयर करूंगा। मित्रों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर बताइएगा और कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा, अपना नाम नंबर लिखिएगा, इसको लाइक करिएगा और यदि पसंद ना आए तो ज़रूर डिसलाइक करिएगा ताकि हम जान पाएँ कि हम अपने वीडियो में कुछ और सुधार कर पाएँ। मित्रों, मैं आप सबसे बताता चलूँ कि यदि वीडियो में आपको कुछ और चाहिए या मैं जल्दी से बोल रहा हूँ आपको समझ में ना आ रहा हो या कि वीडियो बहुत समझ में आपको ना आ रहा हो तो सुझाव अवश्य दीजिएगा ताकि मैं इसमें कुछ संशोधन कर पाऊँ। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मैं चलता हूँ। चौदहवें में शिवराज विजय नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? मित्रों, केवल शिवराज विजय के लेखक अंबिका दत्त व्यास हैं। आप ध्यान रखिएगा, ये हमारे यहाँ का पहला ऐतिहासिक उपन्यास होने का इसे गौरव प्राप्त है। अंबिका दत्त व्यास की रचना है शिवराज विजय और कादम्बरी बाणभट्ट की रचना है, स्वप्न वासवदत्तम भास की रचना है, अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास की रचना है। यहाँ चार विकल्प आपको दिखाई पड़ रहे थे, एक एक प्रसिद्ध रचनाएं आप सबकी याद कर लीजिएगा, इसलिए इसका विकल्प उत्तर लगाइए अंबिका दत्त व्यास। मैं फिर से आपको याद दिला दूं, ग्रंथ ग्रंथकार पर मैं आपको एक वीडियो और दूंगा जिसमें प्रसिद्ध प्रसिद्ध संस्कृत के ग्रंथ और ग्रंथकार होंगे, यानी लेखक और उनकी रचनाओं के बारे में मैं आपसे एक वीडियो शेयर करूंगा बहुत जल्दी। यदि वीडियो आपको पसंद आता है, आप इसको लाइक करते हैं और यदि आप इसको पसंद करते हैं तो ज़रूर मैं संस्कृत जगत में आपके लिए कुछ और अच्छा करने की कोशिश करूँगा। पंद्रहवां सवाल है, अष्टाशीति पद का क्या अर्थ है? मित्रों, ये संख्या से जुड़ा हुआ सवाल है और मैं संख्या पर भी आपको पूरी सौ तक की संख्याओं को पढ़ाने की कोशिश करूंगा, लेकिन फिलहाल जो यहाँ पूछा अष्ट अशीति, अशीति माने होता है अस्सी और अष्ट माने होता है आठ, तो अस्सी और आठ अट्ठासी होगा। तो देखिए विकल्प में बी में लिखा है ना अट्ठासी, तो अष्टाशीति का मतलब हुआ अट्ठासी, एटी एट। और अच्छा अठहत्तर लिखा है, अठहत्तर को संस्कृत में अष्ट सप्तति ही कहते हैं। फिर सतासी लिखा है एटी सेवन, इसको संस्कृत में सप्ताशीति ही कहते हैं। और अट्ठारह लिखा है, इसको संस्कृत में अष्टादश कहते हैं। हाँ तो मित्रों, अब हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। सोलहवां प्रश्न है, गंगोदकम का संधि विच्छेद है। मित्रों, गंगाधन उदकम, इसका संधि विच्छेद विच्छेद होगा, डी विकल्प इसका सही करिए। गंगाधन उदकम, गंगा के गा में आ है और उदकम में उ है, आ और उ मिलकर के ओ होता है, ठीक हो गया। आद गुण, गुण संधि का सूत्र है आद गुण, यानी आकार के बाद यदि कोई स्वर आए तो आ उ मिलकर के ओ हो जाए। मित्रों याद रखिएगा, हो सकता है किसी परीक्षा में फिर आपसे पूछ लें, <clears throat> उष्णोदकम में संधि है, उष्णधन उदकम उष्णोदकम गुण संधि है, स्वच्छ धन उदकम स्वच्छोदकम गुण संधि है, दयाधन उदय दयोदय गुण संधि है, सूर्योदय में, चंद्रोदय में, नवोदय में, सर्वोदय में, पूर्णोदय में, महोदया में, या हितोपदेशः, महोपदेशः, परोपदेशः, जनोपदेशः, परोपकारः, देशोपकारः, महोत्सवः, वार्षिकोत्सवः, विवाहोत्सवः, परमोत्सवः, ये जितने शब्द में बोला ना, इन सब में गुण संधि है। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। पवित्रम <clears throat> में संधि विच्छेद कीजिए। अच्छा, पवित्रम पो धन इत्रम पवित्रम, पो में जो ओ है इस ओ को अव आदेश हो जाएगा और बनेगा पवित्रम। सूत्र है एचो यवा यावह। इसी तरह लो धन इत्रम लवित्रम बन जाएगा। और भी इसके उदाहरण हैं, हरये, कवये, मुनये अथवा गायकः, दायकः, नायकः, पावकः, पावनः अथवा नयनम, शयनम, चयनम, ये सारे उदाहरण किसके हैं? अयादि छंद के। तो आप पवित्रम में उत्तर लगाइए ना, पोधन इत्रम पवित्रम, ये विकल्प इसका सही होगा। <clears throat> अब अगले प्रश्न की ओर है अठारहवां, निम्नांकित में अरविंदम शब्द का पर्याय है, पर्यायवाची शब्द पूछ रहा है। अरविंदम का पर्यायवाची क्या होगा? अरविंदम का पर्यायवाची है कमल, पंकज, नीरज, उत्पल, जलज, ये सब अरविंद के पर्यायवाची हैं। तो इसका उत्तर लगाइए आप कमलम, अरविंद माने कमलम। अच्छा, लगे हाथ आप नीरम का भी सुन लीजिए। जलम, अम्बु, वारी, आपह, तोयम, सलीलम, उदकम, ये सब नीरम के पर्यायवाची हैं। वायु का भी मैं बोल देता हूँ, पवनम अथवा पवन है, समीर है, मरुत, अनिल, मारुत, वात, गंधवा, गंधवाहा, ये सब वायु के पर्यायवाची हैं। गगन का भी सुन लीजिए, अंबरम, व्योम, आकाश, नभः, ये सब किसके पर्यायवाची हैं? गगन के। चलिए <clears throat> मैं पूरी चीज़ आपसे इसलिए बताता हूँ कि मान लीजिए इस बार आपको अरविंदम का पर्यायवाची पूछा है, कभी गगनम का पर्यायवाची भी पूछ सकता है, नीरम का, वायु का, इसलिए चारों विकल्पों पर मैं आपसे चर्चा कर रहा हूँ। संस्कृतम शब्द में निम्नांकित में कौन सा उपसर्ग है? हमेशा उपसर्ग पहले जुटता है, हमेशा उपसर्ग शब्दों में पहले आता है और प्रत्यय बाद में आता है, और धातु में ही प्रत्यय लगते हैं। यहाँ पूछता है कि उपसर्ग संस्कृतम में उपसर्ग क्या है, तो सम उपसर्ग पूर्वक क्री धातु से क्ता प्रत्यय लगेगा तो संस्कृतम बनेगा। बीच में सुट का आगम आएगा, जो संस्कृतम में आप सा देख पा रहे हैं वो सुट का, वो सुट का सा है, तो सम उपसर्ग क्री धातु क्ता प्रत्यय संस्कृतम बनेगा। ठीक हो गया। चलिए इसका उत्तर लगाइए उन्नीस का बी। अच्छा, बीसवें में आदि में जुड़ने वाले तथा अर्थ परिवर्तन करने वाले शब्दांश को क्या कहते हैं? आदि में हमेशा उपसर्ग जुड़ता है और अंत में प्रत्यय जुड़ता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। आदि में हमेशा उपसर्ग जुड़ेगा, अंत में प्रत्यय जुड़ेगा, इसलिए आदि में जुड़ने वाले तथा अर्थ परिवर्तन करने वाले शब्दांश को क्या कहेंगे? उपसर्ग कहेंगे। <clears throat> तो मित्रों, हम उपसर्ग के बारे में आपसे एक चर्चा कर चुके हैं, पीछे एक सवाल और आया था उपसर्ग के संदर्भ में, तो आप वहाँ इसको जान चुके हैं। आगे आइए, निम्न में से शुद्ध वाक्य को चुनिए। देखिए, सह पुस्तकम पठसी, क्यों गलत हो गया पता है? क्योंकि पठसी मध्यम पुरुष एक वचन की क्रिया है और सह प्रथम पुरुष एक वचन का कर्ता है, तो सह प्रथम पुरुष का एक वचन का कर्ता है और पठसी यहाँ पर मध्यम पुरुष की क्रिया है, इसलिए गलत है। सा पुस्तकम पठसी गलत हो गया। सा विद्यालयम गच्छतः, ये भी गलत है, क्योंकि सा प्रथम पुरुष एक वचन का कर्ता है स्त्रीलिंग में और गच्छति गच्छतः ये प्रथम पुरुष के द्विवचन की क्रिया है, तो एक वचन के कर्ता के साथ द्विवचन की क्रिया नहीं लग सकती, इसलिए बी वाला विकल्प भी गलत हो गया। सा विद्यालयम गच्छति होता तब सही हो जाता, सा विद्यालयम गच्छतः लिखा है इसीलिए बी विकल्प भी गलत है। आइए तीसरे को देखते हैं, तौ विद्यालयम गच्छतः, हाँ ये सही है, क्यों? क्योंकि सह तौ ये प्रथमा विभक्ति का द्विवचन है तौ, और गच्छति गच्छतः ये भी प्रथम पुरुष का द्विवचन है। तो आप ये जान गए तौ ये द्विवचनांत करता है और गच्छतः ये द्विवचनांत क्रिया है। तो जो पुरुष और जो वचन, जो पुरुष और जो वचन कर्ता में होता है वही पुरुष और वचन क्रिया में होना चाहिए। इस दृष्टि से इक्कीसवें का सी आप सही कर सकते हैं। अच्छा, ते पुस्तकम पठत गलत है, क्यों? क्योंकि पठत है मध्यम पुरुष का बहुवचन, असह तौ ते, और ये ते है प्रथम पुरुष का बहुवचन, अथवा साते ताह से देखेंगे तो ये स्त्रीलिंग का द्विवचन है। द्विवचन यदि है तब भी गलत है, क्योंकि आप ये देख पाएंगे जो पठत क्रिया आप देख पा रहे हैं ये मध्यम पुरुष के बहुवचन की है। यदि यूयम होता तब फिर पठत सही हो जाता, तेज करता है इसका, इसीलिए यह भी गलत है। आइए अब दूसरा देखते हैं, कृष्ण के दोनों ओर ग्वाले हैं, इसकी संस्कृत क्या होगी, इसका अनुवाद क्या होगा। यहाँ अनुवाद इसलिए पूछा गया है, इसमें कारक का एक सूत्र लगता है, कौन सा आपको याद आया? अभितः परितः समया निकषा हा प्रतियोगे द्वितीया, और उभयतः के योग में द्वितीया, सर्वतः के योग में द्वितीया, धिक के योग में द्वितीया, अध्यधि के योग में द्वितीया, याद आया? तो आप देखें यहाँ पर उभयतः का प्रयोग है। जब भी उभयता का प्रयोग होगा तो उभयता का संबंध जिससे होता है उसमें द्वितीया होगी, इसलिए कृष्णम में द्वितीया हो गई, इसलिए इसका उत्तर हो गया बी, कृष्णम उभयतः गोपाः सन्ति। कृष्ण, ए विकल्प गलत है, क्यों? क्योंकि कृष्ण में षष्ठी है और उभयता के योग में द्वितीया लगनी चाहिए। सी भी विकल्प गलत है, क्यों? क्योंकि कृष्णाय में चतुर्थी है और उभयता के योग में द्वितीया होनी चाहिए। और डी भी गलत है क्योंकि कृष्णा में प्रथमा है और उभयता के योग में द्वितीया होनी चाहिए, इसलिए केवल बी विकल्प सही होगा। कृष्णम उभयतः गोपाः सन्ति, कृष्ण के दोनों ओर गोपाल हैं, ग्वाले हैं। चलिए अगला देखते हैं, तेईसवां गा व्यंजन है। मैं मित्रों आपको पीछे बता के आया हूँ स्पर्श व्यंजन की जहाँ चर्चा हो रही थी तो मैंने आपसे कहा था कादयो मावसाना स्पर्शाः, का से लेकर के मातक के व्यंजन स्पर्श व्यंजन है। तो आप बताइए गा कहाँ का व्यंजन है? कवर्ग का व्यंजन है, इसलिए स्पर्श व्यंजन होगा। लेकिन इसका उत्तर फिर क्या सही हो जाएगा? स्पर्श व्यंजन पच्चीस है, का से माँ तक के सभी व्यंजन स्पर्श व्यंजन हैं, इसीलिए गा व्यंजन कैसा है? स्पर्श व्यंजन है, उत्तर लगाइए सी। अब अंतस्थ व्यंजन भी सुन लीजिए, अंतस्थ व्यंजन है यावराला, और ऊष्म व्यंजन क्या है? श श सा हा। संयुक्त व्यंजन कौन है? क्ष त्र ज्ञ। तो ध्यान में रखिएगा, हो सकता है कभी परीक्षा में पूछ पूछ ले कि अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं? चार होते हैं। कौन कौन है? यावराला। ऊष्म व्यंजन कितने होते हैं? चार होते हैं। कौन कौन है? श श सा हा। संयुक्त व्यंजन क्ष त्र ज्ञ। संयुक्त और भी हैं, जैसे स्रा है, ट्रा है, प्रा है, ये सब भी संयुक्त व्यंजन है, लेकिन फ़िलहाल क्ष, त्रा, ज्ञ, त्रा, ता और रा के योग से बनता है, क्ष, का और शा यानी मूर्धन्य शा के योग से क्ष बनता है, जा और ञ, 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 जा और ञ इनके योग से ज्ञ बनता है। चलिए आगे चलते हैं। चौबीसवां पुराणों की संख्या कितनी है? मित्रों पुराण अठारह होते हैं। फिर से सुन लीजिए, पुराण अठारह होते हैं, उप पुराण भी अठारह होते हैं। गीता में अध्याय कितने हैं? तब भी इसका उत्तर होगा अठारह अध्याय होते हैं। महाभारत में पर्व कितने हैं? महाभारत में पर्व भी अठारह हैं। तो आप जान लीजिए पुराणों की संख्या अठारह है, उपपुराणों की संख्या भी अठारह है, गीता में अध्यायों की संख्या अठारह है, महाभारत में पर्वों की संख्या अठारह है। कभी इस प्रकार के सवाल आ जाएँ तो आप अठारह को याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इसका उत्तर लगा लीजिए ए। और अगला क्वेश्चन है, छात्र पढ़े हुए श्लोकों को कंठाग्र करेगा, यह व्यवहारगत परिवर्तन किस उद्देश्य का है? तो आप ये जान लीजिए उसकी अभिरुचि अभिरुचि का विषय है। यदि छात्र पढ़े हुए श्लोकों को कंठस्थ करता है, यदि उसकी अभिरुचि नहीं होगी, उसकी इच्छा नहीं होगी, उसको पढ़ने का, याद करने का मन नहीं करेगा, तो कभी उसको श्लोकों को कंठाग्र नहीं करेगा, कंठस्थ नहीं करेगा। जब कोई श्लोक हमें बहुत पसंद आता है, हमारी रुचि का होता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, तब हम लोग उसको याद करते हैं। इसलिए इसका उत्तर होगा पच्चीसवें का डी, अभिरुचि का। अगला है, छात्रों को उच्चारण अभ्यास कराने हेतु सहायक सामग्री क्या है? उच्चारण का अभ्यास कराना है तो बट नेचुरली टेप रिकॉर्डर होगा। क्योंकि टेप रिकॉर्डर में मान लीजिए हम लोग कोई गलत उच्चारण करते हैं तो उसको रिफ्रेश करके फिर से देख सकते हैं कहाँ गलत है, कहाँ सही है, कहाँ हमने गलती की। और फ्लैश कार्ड से हम उच्चारण का अभ्यास नहीं कर सकते, श्यामपट्ट से हम देख सकते हैं लेकिन उच्चारण का अभ्यास नहीं कर सकते। रेडियो में से भी हम उच्चारण को सुन तो सकते हैं, कहीं ना कहीं से थोड़ा बहुत हमारे लिए सहयोगी है, लेकिन हम इसमें अपने गलत उच्चारणों को फिर से समझ लेंगे ऐसा नहीं है। इसलिए हमारे पठन पाठन में रेडियो का इस्तेमाल भी नहीं होता है। तो छात्रों को उच्चारण अभ्यास कराने के लिए विद्यालयों में टेप रिकॉर्डर का लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इसका सही विकल्प होगा डी। निम्नलिखित में बाणभट्ट की कृति कौन सी नहीं है? ध्यान रखना, बाणभट्ट की तीन कृतियां बड़ी प्रसिद्ध हैं। हर्षचरितम ये आख्यायिका है, कादम्बरी ये कथा ग्रंथ है और चंडी शतकम ये शतक पद्य ग्रंथ है। तो आप देख पाएंगे कादम्बरी, हर्षचरित और चंडी शतक यदि बाणभट्ट की रचना है तो कौन सी एक रचना है जो नहीं है? दशकुमार चरितम। तो दशकुमार चरितम है किसकी रचना? दंडी की। तो आप इसका विकल्प लगा लीजिए डी। अट्ठाईसवें में आइए, पहले उदाहरण प्रस्तुत किए जाएं, बाद में नियम, यह शिक्षण सूत्र क्या बताता है? आप सब बीएड किए हैं मित्रों, तो ये आपके लिए बड़ा आसान सा सवाल है। विशेष से विशेष से सामान्य की ओर, इसे आप जान सकते हैं। आगमन नियम आपने पढ़ा होगा, निगमन भी आपने पढ़ा होगा, उसी से जुड़ा हुआ ये सवाल है। संस्कृत शिक्षण में प्रयोग किए जाने वाला दृश्य उपकरण है। दृश्य उपकरण क्या है? दृश्य माने जिसको देखा जा सके। देखिए, सिनेमा को देखा भी जा सकता है, सुना भी जा सकता है, लेकिन हमारे संस्कृत शिक्षण में इसका उपयोग नहीं होता है। टेप रिकॉर्डर ये श्रव्य सामग्री से जुड़ा सुनने का काम आता है। ग्रामोफोन से हम कोई बात अपनी आ, सुन सकते हैं। तो फ्लैश कार्ड एक ऐसा है जो दृश्य उपकरण है। हम फ्लैश कार्ड में कुछ चित्र बना लेते हैं, कुछ लिख देते हैं, कुछ कहानियों को, आ, तो फ्लैश कार्ड के माध्यम से जो पढ़ाने की प्रक्रिया है वो दृश्य उपकरण से जुड़ी हुई है, इसलिए इसका विकल्प लगाइए सी।
तीसवां है, संस्कृत का अध्यापक एक एक शब्द का अर्थ स्पष्ट करता है, ये व्याख्या विधि है। मित्रों, आपको मैं ये प्रत्यक्ष विधि, मूल्यांकन विधि, समवाय विधि पर भी चर्चा करूंगा, लेकिन आप जानें कि संस्कृत का अध्यापक एक एक शब्दों का जब अर्थ स्पष्ट करता है तो ये सब व्याख्या विधि के अंतर्गत आता है। मित्रों, ये तीस प्रश्न हैं जो आप संस्कृत भाषा से जुड़ा हुआ देख पा रहे थे। मैंने कोशिश की है कि इन्हीं से जुड़ा हुआ यदि कोई और अगल बगल का सवाल हो, ऐसी प्रकार का सवाल हो, तो वो भी आप हल कर पाएँ। ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, लेकिन यदि पसंद नहीं आया हो तो अनलाइक अवश्य करिएगा। लाइक करना भूल जाए चलेगा, बट अनलाइक करना नहीं भूलना, ताकि मैं जान पाऊँ कि अपने वीडियो में मैं और अच्छा कर पाऊँ इसको। और यदि संस्कृत जगत में मेरी ओर से कुछ अच्छा हो सकता है तो मैं ज़रूर इस पूरे शिक्षक समुदाय को मैं अपनी ओर से अच्छा कर सकता हूं तो इसको ज़रूर करूंगा। तब तक के लिए नमः संस्कृताय। मित्रों, मैं फिर आपसे मिलूंगा बहुत जल्दी एक नए वीडियो के साथ। नमः संस्कृताय।